हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में Bihar daroga Rahman sir का बारहवां सेट शुरू करेंगे। सेट ग्यारह तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, या आप प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। अगर आप लोगों के पास Rahman Sir का ये नया सेट नहीं है तो टेंशन नहीं लेना है, पूरे सेट का पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो चलिए बारहवां सेट को शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, न्यायिक पुनर्विलोकन का अर्थ यह है कि सर्वोच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय किसी भी राज्य के कानून को अवैध घोषित कर सकता है। चौथा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनर्विलोकन की अवधारणा अमेरिका से ली गई है। न्यायिक पुनर्विलोकन के अंतर्गत सर्वोच्च राज्य के न्यायालय किसी भी राज्य कानून को अवैध घोषित कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है? साम्यवादी राज्य, ऑप्शन चार सही उत्तर हो जाएगा। कल्याणकारी राज्य, समाजवादी राज्य और राजनीतिक समानता भारतीय संविधान का दर्शन है, जबकि साम्यवादी राज्य भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है। दोस्तों आपको दो से तीन सेकंड का समय दिया जाएगा सही उत्तर सोचने का। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो के साथ मिलान करना है। तो सूची एक में देख लीजिए, इसको दो के साथ मिलान करना है। पहला जो है नए राज्यों का गठन, नए राज्यों का गठन भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन में है। नागरिकता, नागरिकता जो है भारतीय संविधान का भाग दो में है। इसके बाद मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार जो है ये भारतीय संविधान का भाग तीन में है। इसके बाद प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना, ये भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए में है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पहला ऑप्शन दो एक चार तीन, पहला ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में? तो भारतीय संविधान के एक सौ उनहत्तरवां अनुच्छेद में है। दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का उपयोग अभी तक नहीं किया गया है? अनुच्छेद तीन सौ साठ का उपयोग अभी तक नहीं किया गया है। चौथा ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ साठ का उपयोग अभी तक नहीं किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ साठ राष्ट्रपति को वित्तीय आपात की घोषणा करने की शक्ति प्रदान करता है, लेकिन अभी तक भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा एक बार भी नहीं की गई है। अगला क्वेश्चन, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के अध्ययन के अनुसार भारत किस साल तक औद्योगिक ट्रांस फैट फ्री बन जाएगा? दो हज़ार बाईस तक।
अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा संशोधन पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है? तिहत्तरवां संशोधन, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन, एक कल्याणकारी राज्य के निर्देशक आदर्श वर्णित है। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, पहला ऑप्शन हो जाएगा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। राज्य के नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से लिया गया है। लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है, किसके द्वारा होता है? लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा होता है। तीसरा ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा किया जाता है। ग्यारह संख्या की माध्यिका अड़तालीस है, यदि एक संख्या अट्ठाईस को छियालीस कर दिया जाए तो नए संख्या समुच्चय की माध्यिका कितने से बढ़ जाएगी? जीरो होगा। तीसरा ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। माध्यिका जो है वो समुच्चय संख्या के पर कोई डिपेंड नहीं होता है, संख्या जो है समुच्चय की माध्यिका पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, इसलिए जीरो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है, किसके द्वारा हटाया जा सकता है? संसद द्वारा। चौथा ऑप्शन हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति को संसद द्वारा लाए गए महाभियोग के माध्यम से हटाया जा सकता है। दोस्तों अगर आप ये पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। उस पीडीएफ में मैथमेटिक्स क्वेश्चन जो है इसमें चार से पाँच क्वेश्चन पूछा गया है, वो सॉल्यूशन के साथ मिलेगा। अगला क्वेश्चन, भारत में किसी भी सदन का सदस्य हुए बिना कोई व्यक्ति कब तक मंत्री पद पर आसीन रह सकता है? छः महीने तक। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा छः महीने तक कोई व्यक्ति संसद का सदस्य न होते हुए भी मंत्री पद पर आसीन रह सकता है। मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी होती है, कैसी होती है? खोखली होती है। मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? मनुष्य के खोपड़ी में कुल आठ अस्थियां होती हैं। पहला ऑप्शन हो जाएगा आठ। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? लाल रंग का उपयोग हुआ था। विजयनगर के उस पहले शासक की पहचान कीजिए जिसने बहमनियों से गोवा छीना। हरिहर द्वितीय। इंसुलिन प्राप्त होता है, इंसुलिन कहाँ से प्राप्त होता है? डालिया के जड़ों से प्राप्त होता है। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा डालिया के जड़ों से।
ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल पूर्णतः किसको समर्पित है? तो ये पूर्णतः सोम को समर्पित है। चौथा ऑप्शन हो जाएगा सोम और इस पेय पर नामकृत देवता को समर्पित है। चौथा ऑप्शन हो जाएगा। ये जो नौवां मंडल जो है ये सोम को समर्पित है। ऋग्वेद का जो तीसरा मंडल पूछे आपसे तो तीसरा मंडल जो है ये सावित्री को समर्पित है। इसमें इंद्र के लिए 250 एवं अग्नि के लिए 200 ऋचाएं जो है वर्णित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है, किस चीज़ को बढ़ाई जाती है? क्रोमियम की मात्रा बढ़ाई जाती है। बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया था? आजीवकों ने किया था। मध्यकाल में बिहार शरीफ का नगर महत्वपूर्ण रहा, किस चीज़ के लिए महत्वपूर्ण रहा? तो विद्या केंद्र के रूप में महत्वपूर्ण रहा और धार्मिक केंद्र के रूप में महत्वपूर्ण रहा। चौथा ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा दो और चार। बिहार शरीफ जो है ये विद्या एवं धार्मिक केंद्र के रूप में विख्यात था। बिहार शरीफ में ही प्रसिद्ध नालंदा विश्वविद्यालय था। इसमें देश विदेश से पढ़ने के लिए छात्र आते थे। राजगृह नामक प्रसिद्ध बौद्ध स्थल जो है इसी जिले में स्थित है। तो चौथा ऑप्शन हो जाएगा दो और चार। घरेलू एलपीजी सिलेंडरों में दाब मापन नहीं प्रदान किए जाते, क्यों नहीं प्रदान किए जाते? क्योंकि ये एलपीजी द्वारा चोक हो जाते हैं। चौथा ऑप्शन हो जाएगा ये एलपीजी द्वारा जो है चोक हो जाते हैं। हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री को एसडीजी प्रोग्रेस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? बांग्लादेश के प्रधानमंत्री को, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना को एसडीजी प्रगति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट कौन था? मोहम्मद शाह था। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा मोहम्मद शाह मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक था। इसी के शासनकाल में सत्रह सौ उनचालीस में नादिर शाह का आक्रमण हुआ, जिसमें इसे लूट कर वह अपने साथ ले गया। मोहम्मद शाह को रंगीला बादशाह भी कहा जाता है। जनगणना 2011 के अनुसार बिहार के किस जिले में साक्षरता दर सबसे अधिक है? रोहतास में। शुष्क बर्फ है, शुष्क बर्फ कौन है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है। वर्तमान में बिहार में कितने बाल गृह कार्यरत हैं? तैंतीस बाल गृह कार्यरत है। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा वर्तमान में बिहार में तैंतीस बाल गृह बाईस लड़कों के लिए और ग्यारह जो है लड़कियों के लिए कार्यरत है। भारत में सबसे अधिक गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश है। निम्नलिखित में से कौन सा बिहार का सबसे पूर्वी जिला है? तो बिहार का सबसे पूर्वी जिला किशनगंज है। केंद्रीय बजट 2021 से 22 में इनमें से कौन सी दो चीजें सस्ती हुई हैं? लोहा और स्टील।
पढ़ने में काम आने वाले ग्लासेस किस प्रकार के लेंस से बनते हैं? दूसरा ऑप्शन हो जाएगा उत्तल लेंस द्वारा किसी भी वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है, इसलिए पढ़ने वाले लेंस के रूप में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्थिक समीक्षा 2020 से 21 के अनुसार कृषि एवं संबंधित क्षेत्रों का स्थिर मूल्यों पर सकल मूल्य वृद्धि दर कितना प्रतिशत रहा है? 3.4%, चौथा ऑप्शन हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन सी राष्ट्रीय अवसंरचना मास्टर प्लान शुरू करने की बात कही जो समग्र बुनियादी ढांचे की नींव बनाएगा और हमारी अर्थव्यवस्था को एक एकीकृत मार्ग प्रदान करेगा? पीएम गति शक्ति योजना। निम्न में से कौन सी धातु रोशनी के बल्बों में फिलामेंट के रूप में प्रयोग होती है? टंगस्टन, चौथा ऑप्शन हो जाएगा। विद्युत बल्बों में रोशनी पैदा करने के लिए टंगस्टन नामक धातु का प्रयोग किया जाता है। इस धातु की खोज सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में डब्ल्यू आर ब्रदर्स ने की थी। अगला क्वेश्चन, टोक्यो ओलंपिक 2020 हॉकी सेमीफाइनल मैच में किस टीम ने भारत को हराया? बेल्जियम ने भारत को हराया। निम्नलिखित में से किसके लिए अहमदाबाद सत्याग्रह आरंभ किया गया था? सूती मिल कामगारों के लिए। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा सूती मिल कामगारों के लिए अहमदाबाद सत्याग्रह स्टार्ट किया गया था। गांधीयन इनोवेशन, गांधी जी का नवाचार का तात्पर्य है कम निवेश से अधिक उत्पादन अधिक लोगों के लिए। चौथा ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, कम निवेश से अधिक उत्पादन अधिक लोगों के लिए। अगला क्वेश्चन, गांधी जी का करो या मरो का आह्वान नारा था, ये नारा जो है किस आंदोलन के दौरान दिया गया था? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। पहला ऑप्शन हो जाएगा गांधी जी ने करो या मरो का नारा भारत छोड़ो आंदोलन जो 1942 ईस्वी में हुआ था, तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दिया था। गांधी जी के इस नारे का आशय यह था कि या तो हम भारत को आज़ाद कराएंगे या आज़ादी के प्रयास में दिवंगत होंगे। भारतीय राजनीति में प्रवेश के पूर्व एक वर्ष तक देश में पर्यवेक्षक एवं विद्यार्थी के रूप में रहने की सलाह गांधी जी को किसने दी थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने। तीसरा ऑप्शन हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। निम्नलिखित में से कौन से गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने शिरकत की? केवल द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक चला था यह द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। इसमें गांधी जी ने कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में हिस्सा लिया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले भारतीय प्रतिनिधि थे।
निम्नलिखित को काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो डांडी यात्रा, ये डांडी यात्रा जो है 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक चला था। तो डांडी मार्च जो है 1930 में हुआ था। साइमन कमीशन, ये साइमन कमीशन जो है 3 फरवरी 1928 को भारत आया था, 3 फरवरी 1928। पूना पैक्ट, ये जो पूना पैक्ट जो है 24 सितंबर 1932, पूना पैक्ट 1932 हो जाएगा। गांधी इरविन समझौता, गांधी इरविन समझौता जो है यह 4 मार्च 1931, 4 मार्च 1931, 4 मार्च 1931 हो जाएगा। तो इसका सही उत्तर जो है ऑप्शन 3 हो जाएगा, 2 1 4 3 हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, किसी ऑपरेटिंग सिस्टम के एक ही समय पर एक से अधिक उपयोग की क्षमता को क्या कहते हैं? मल्टीटास्किंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन, गल्फ स्ट्रीम है, ये गल्फ स्ट्रीम क्या है? तो एक महासागरीय धारा है। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा गल्फ स्ट्रीम जो है ये एक महासागरीय धारा है। अगला question, Hurun global rich list 2021 के 10वें संस्करण के अनुसार कौन दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति के रूप में उभरा है? इलोन मस्क। तीसरा ऑप्शन हो जाएगा। हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट 2021 का 10वां संस्करण जारी किया गया, जिसमें टेस्ला के मालिक जो है एलोन मस्क प्रथम स्थान पर और दूसरा स्थान पर जो है जेफ बेजोस दूसरे स्थान पर और तीसरे स्थान पर जो है बर्नार्ड अर्नोल्ट, तीसरे स्थान पर जो है बर्नार्ड अर्नोल्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राज्य नवंबर 2021 में होने वाले जूनियर पुरुष विश्व कप हॉकी हॉकी टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा? उड़ीसा करेगा। उस भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता का नाम बताइए जिसे जो बिडेन प्रशासन द्वारा नव स्थापित अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार रोधी चैंपियन चैंपियंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अंजलि भारद्वाज को सम्मानित किया गया है। भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सा है? गॉडविन ऑस्टिन। तीसरा ऑप्शन हो जाएगा गॉडविन ऑस्टिन भारत की सर्वाधिक ऊंची चोटी है। विश्व की सर्वोच्च ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है। अगला क्वेश्चन, अठहत्तरवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे दिया गया? नोमैडलैंड को दिया गया। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा नोमैडलैंड। गारो जनजाति ये कहाँ पाए जाते हैं? गारो जनजाति मेघालय में। गारो जनजाति जो है ये मेघालय की जनजाति है। किसने स्टारशिप एस एन टेन रॉकेट का सफल परीक्षण किया? स्पेस एक्स। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा स्पेस एक्स।
भाखड़ा नागल एक संयुक्त परियोजना है, ये कहाँ की परियोजना है? हरियाणा, पंजाब, राजस्थान की। पहला ऑप्शन हो जाएगा। सतलज नदी पर निर्मित यह परियोजना हरियाणा, पंजाब एवं राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। यह भारत का सबसे ऊंचा बांध है। विश्व का यह दूसरा सबसे ऊंचा बांध है। इसके द्वारा जल विद्युत उत्पादन एवं सिंचाई की जाती है। भारी पानी का अनुभार होता है 20 होता है। ऑप्शन दो सही उत्तर हो जाएगा। भारी जल का रासायनिक नाम ड्यूटीरियम डाइऑक्साइड D2O होता है। अगला क्वेश्चन, समान प्रकार की छोटी बूंदें भी वोल्ट तक आवेशित की गई है। यदि ऐसी एन बूंदें मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है तो इस बूंद का विभव होगा N to the power two by three into V होगा। पहला ऑप्शन हो जाएगा N to the power two by three V. Next question, शून्य की खोज की गई, शून्य की खोज की भारतीयों ने। तीसरा ऑप्शन हो जाएगा भारतीयों ने। इंद्रधनुष के दोनों सीमांत वर्णपट होते हैं, बैगनी और लाल होते हैं। चौथा ऑप्शन हो जाएगा इंद्रधनुष के दोनों सीमांत वर्णपट बैगनी और लाल रंग के होते हैं। श्वेत प्रकाश किरण से उत्पन्न विभिन्न रंगों के समूह को स्पेक्ट्रम कहते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? तो यहाँ पर आपको सही सुमेलित चुनना है। तो सही जो है ये न्यूरोलॉजी तंत्रिका तंत्र, मानव अंग तंत्रिका तंत्र के चिकित्सक को जो है न्यूरोलॉजी कहा जाता है। इसके अलावा ये सब जो है गलत है। कार्डियोलॉजी जो है ये श्वसन तंत्र नहीं होगा, कार्डियोलॉजी जो है हृदय रोग को कहते हैं कार्डियोलॉजी। तो इसका सही उत्तर जो है ऑप्शन चार हो जाएगा, न्यूरोलॉजी तंत्रिका तंत्र। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला अवस्थित है, कहाँ पर अवस्थित है? पुणे में अवस्थित है। तीसरा ऑप्शन हो जाएगा राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला महाराष्ट्र के पुणे में अवस्थित है। इसकी स्थापना 1950 में की गई थी। क्षय रोग टीबी के परीक्षण हेतु विशिष्ट परीक्षण है मोंटोक्स का परीक्षण। किसी अंग की कुसंक्रिया के कारण मधुमेह रोग होता है, अग्न्याशय के कारण। पहला ऑप्शन हो जाएगा अग्नाशय अंग के कारण। भारत का प्रथम अस्पताल एवं औषधि बाग निर्माण करवाया था, किसने करवाया था? अशोक ने करवाया था। सुपरनोवा है, सुपरनोवा जो है ये क्या है? एक मृत प्राय तारा है। चौथा ऑप्शन हो जाएगा सुपरनोवा एक मृत प्राय तारा है। धान के लिए सामान्यतः प्रयोग होने वाला खरपतवार नाशक है 2,4-D है। चौथा ऑप्शन हो जाएगा धान के लिए सामान्यतः प्रयोग होने वाला खरपतवार नाशक 2,4-D है। भारत में राष्ट्रीय खरपतवार विज्ञान अनुसंधान केंद्र जबलपुर मध्य प्रदेश के जबलपुर में स्थित है।
कोकण रेल जिन राज्यों से गुजरती है वे कौन से राज्य हैं? तो महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक। पहला ऑप्शन हो जाएगा Maharashtra, Goa, Karnataka. Khelo India winter nation game में किसने प्रथम स्थान प्राप्त किया? जम्मू कश्मीर ने। कावेरी नदी कौन से राज्यों से होकर गुजरती है? कर्नाटक और तमिलनाडु से होकर गुजरती है। भाई लोग वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए। मैं आप लोगों के लिए इसी तरह का वीडियो लाता रहता हूं। वैश्विक मैरीटाइम इतिहास में पहली बार मार्च 2021 में पहली ऑल महिला क्रूज शिप को रवाना किया गया। इस जहाज का क्या नाम है? स्वर्ण कृष्णा। विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश जो है वो चीन है और भारत जो है वो सेकेंड स्थान पर है। किस देश ने दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर फु, फुकागु विकसित किया है? फुगाकू जो है ये किसने विकसित किया है? तो जापान विकसित किया है। पहला ऑप्शन हो जाएगा जापान। जोहान्सबर्ग विख्यात है, ये किसके लिए विख्यात है? तो स्वर्ण खनन के लिए विख्यात है। पहला ऑप्शन हो जाएगा जोहान्सबर्ग नामक स्वर्ण खान स्वर्ण खनन के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। यह खान अफ्रीका महाद्वीप के दक्षिण अफ्रीका देश में स्थित है। इस खान में संपूर्ण विश्व का लगभग 50% स्वर्ण का खनन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईपीएफओ ने वर्ष 2020-21 के दौरान कर्मचारी भविष्य निधि जमा पर ब्याज दर को कितने प्रतिशत पर बनाए रखने का फैसला किया है? 8.5% पर। पिग्मीज निवासी है। पिग्मीज जो है ये कहाँ के निवासी हैं? अफ्रीका के निवासी है। पहला ऑप्शन हो जाएगा पिग्मी जाति के लोग अफ्रीका के निवासी हैं। वर्ष 2020 के लिए BBC India sports women of the year पुरस्कार हेतु किसे चुना गया है? कोनेरू हम्पी को चुना गया है। चौथा ऑप्शन हो जाएगा कोनेरू हम्पी। भारत में औद्योगिक वित्त का कौन सा इनमें से स्रोत नहीं है? नाबार्ड। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को नाबार्ड बैंक की स्थापना कृषि क्षेत्र में विकास के लिए की गई। यह औद्योगिक वित्त को पुनर्वित्त संबंधित सुविधाएं उपलब्ध नहीं करवाता है। महामौदो इसोफो ने अफ्रीकी नेतृत्व में उपलब्धि के लिए 2020 इब्राहिम पुरस्कार जीता है। वह किस देश के राष्ट्रपति हैं? नाइजर के राष्ट्रपति हैं। चौथा ऑप्शन हो जाएगा नाइजर। किस वर्ष में भारतीय रुपये का महीने में दो बार अवमूल्यन किया गया था? किस वर्ष में भारतीय रुपये का महीने में दो बार अवमूल्यन किया गया?
उन्नीस सौ इक्यानवे में। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा भारत में वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में पांच प्रमुख मुद्राओं डॉलर, पाउंड, फ्रैंक, मार्क और येन के सापेक्ष भारतीय रुपये का दो बार अवमूल्यन किया गया था। किसको गांधी शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को। तीसरा ऑप्शन हो जाएगा बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के साथ औपचारिक रूप से एक समझौते करने वाली पहली निजी कंपनी कौन सी है जो अंतरिक्ष प्रक्षेपण वाहनों के उप प्रणालियों और प्रणालियों के विकास और परीक्षण के लिए उनकी सुविधाओं और विशेषज्ञता तक पहुंच प्राप्त करने के लिए है? स्काईरूट एरोस्पेस। पहला ऑप्शन हो जाएगा स्काईरूट एरोस्पेस। सभी प्रारूपों में दस हजार अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बन गई है? मिताली राज। भारत के बैंकिंग प्रणाली में उच्चतम बैंक कौन सा है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा भारत के बैंकिंग प्रणाली में सर्वोच्च स्थान रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है। इसे बैंकों का बैंक और केंद्रीय बैंक कहते हैं। United Nations Sustainable Development Solution Network द्वारा जारी यूएन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में भारत की रैंक क्या है? भारत की रैंक एक सौ उनचालीसवीं है। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा 2021 में जारी यूएन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में एक सौ उनचास देशों में से भारत को एक सौ उनचालीसवें स्थान पर रखा गया है। 2019 में भारत जो एक सौ चालीसवें स्थान पर था। हेरिटेज फाउंडेशन द्वारा जारी 2021 आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की रैंक जो है 121 है। राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान स्थित है, ये कहाँ पर स्थित है? नागपुर में स्थित है। चौथा ऑप्शन हो जाएगा राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान नागपुर में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में भारत सरकार द्वारा की गई थी। वर्तमान में इसके पांच क्षेत्रीय कार्यालय भी है जो चेन्नई, नई दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता और मुंबई में स्थापित है। कौन सा ऐसा कर है जो केंद्रीय सरकार द्वारा लगाया जाता है लेकिन उससे प्राप्त आय को केंद्र और राज्य में विभाजित कर दिया जाता है? केंद्रीय उत्पादन शुल्क। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा केंद्रीय उत्पादन शुल्क। निम्नलिखित में से कौन वित्तीय संस्था विश्व बैंक समूह से संबंधित नहीं है? ए बी डी। तीसरा ऑप्शन हो जाएगा ए बी डी, एशियाई विकास बैंक।
जब five to the power seventy plus seven to the power seventy को सेवेंटी फोर से विभाजित किया जाता है तो प्राप्त शेषफल क्या है? प्राप्त शेषफल जो है जीरो है। तो दोस्तों ये मैथमेटिक्स को आप सॉल्व कर लीजिएगा, अगर इसको सॉल्व करेंगे तो वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा। और पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा, तो उसमें ये मैथमेटिक्स क्वेश्चन सॉल्यूशन के साथ मिलेगा। डब्ल्यूटीओ अस्तित्व में आया, डब्ल्यूटीओ जो है ये अस्तित्व में कब आया? जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में डब्ल्यूटीओ अस्तित्व में आया। एक व्यापारी अपनी वस्तुओं पर क्रय मूल्य से 60% अधिक मूल्य अंकित करता है तथा 25% की छूट देता है, उसका लाभ प्रतिशत क्या है? लाभ प्रतिशत 20% है। सर सी वी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था, कब प्राप्त हुआ था? 1930 ईस्वी में प्राप्त हुआ था। दी गई संख्या को 25% बढ़ाने के लिए उसमें किस संख्या से गुना किया जाना चाहिए? फाइव बाई फोर से गुना करना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थित है हेग में स्थित है। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय नीदरलैंड की राजधानी द हेग में स्थित है। इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। इस न्यायालय में कुल 15 न्यायाधीश होते हैं जिनका कार्यकाल 9 वर्षों का होता है। विश्व के एक सौ तिरानवे देश इसके सदस्य हैं। एक त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या है जिसकी भुजाएं 3 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर है? 6 सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी है ये किस देश में है? संयुक्त राज्य अमेरिका में है। चौथा ऑप्शन हो जाएगा स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। अमेरिका को फ्रांस ने अठारह सौ छियासी ईस्वी में अमेरिका को फ्रांस ने अठारह सौ छियासी ईस्वी में इसे तोहफे में दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार सरकार ने बुनियादी स्कूलों का नाम कस्तूरबा बुनियादी विद्यालय के रूप में बदलने का फैसला किया है। पहला बुनियादी विद्यालय महात्मा गांधी द्वारा स्थापित किया गया था। कहाँ स्थापित किया गया था? पश्चिम चंपारण में स्थापित किया गया था। वीमेन्स डे नारी दिवस किस दिन मनाया जाता है? 8 मार्च को मनाया जाता है। वीमेन्स डे 8 मार्च को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 1975 ईस्वी में 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में स्वीकारा गया था। बिहार सरकार ने UIDAI प्रमाणीकरण के लिए BAAF सॉफ्टवेयर लॉन्च किया था। BAAF में B क्या है? तो B जो है बिहार है। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा बिहार। गांधी जी के अनुसार हिंसा का क्रूरतम रूप है गरीबी का स्वायित्व। पहला ऑप्शन हो जाएगा हिंसा का क्रूरतम रूप जो है गरीबी का अस्थायित्व है। निम्नलिखित में से किस कारागार को गांधी जी ने मंदिर का नाम दिया था? यरवदा जेल को।
गांधी जी ने सेवा धर्म कहाँ अपनाया था? दक्षिण अफ्रीका में अपनाया था। गांधी जी ने भारत में सत्याग्रह आंदोलन का अभियान कहाँ से आरंभ किया था? चंपारण से। पहला ऑप्शन हो जाएगा। महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत बिहार के चंपारण से किया था। राजकुमार शुक्ल के आग्रह पर अप्रैल 1917 में गांधी जी चंपारण गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन कठिया कानून किस स्थान व किसकी खेती से संबंधित है? चंपारण नील से संबंधित है। तीसरा ऑप्शन हो जाएगा चंपारण नील। दोस्तों आज के वीडियो में सेट 12 को कंप्लीट कर लिए हैं। सेट 11 तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। यहाँ पे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगला सेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।